ये video science class nine chapter three का पार्ट इलेवन है और अब हम लोग अपने नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की ओर बढ़ रहे हैं और यह है मोल कॉन्सेप्ट। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मोल कॉन्सेप्ट में कुछ बातें पहले बताई गई हैं, उसके बाद मोल कॉन्सेप्ट को पढ़ाया गया है। तो ये जो पहले हम लोग को बात पढ़ना है वह पढ़ लेते हैं। Take an example of the reaction of hydrogen and oxygen to form water. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हाइड्रोजन का रिएक्शन ऑक्सीजन से कराया गया है और वाटर बन रहा है। तो इसको हम लोग एक रिएक्शन के रूप में इस प्रकार से लिखते हैं, इसे हम लोग बोलते हैं केमिकल इक्वेशन। इधर जो चीज़ पाया जाता है उसे हम लोग बोलते हैं रिएक्टेंट और इधर जो चीज़ पाया जाता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोडक्ट। तो आप देख सकते हैं यहाँ हाइड्रोजन का रिएक्शन ऑक्सीजन से कराया गया है और H2O का फॉर्मेशन हो रहा है। तो इस प्रकार से हम लोग लिखते हैं हाइड्रोजन का रिएक्शन ऑक्सीजन से कराया गया है तो ये क्या बन रहा है, H2O। लेकिन आप बोलेंगे कि यहाँ पर तो सामने में टू लिखा हुआ है और इसके सामने भी टू लिखा हुआ है, इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि एक हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल और एक ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल के मिलने से एक H2O का मॉलिक्यूल बने, ऐसा संभव नहीं है। तो यदि आपको इस, इसका मतलब है कि आपको इसको बैलेंस करना पड़ेगा, तो यहाँ आपको टू लिखना पड़ेगा और यहाँ भी क्या लिखना पड़ेगा, टू। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल है और एक ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल है, और जब इनको मिलाया जाएगा तो टू मॉलिक्यूल ऑफ क्या बनेगा, H2O। तो यहाँ पर यही बात बताया गया कि किस प्रकार से इसको हम लोग एक बैलेंस्ड रूप में दिखाते हैं। The above reaction indicates that two molecule of hydrogen combined with one molecule of oxygen to form two molecule of water. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे लिखा हुआ क्या है, ये टू एच टू का क्या मतलब हुआ, प्लस ओ टू का क्या मतलब हुआ, प्लस टू एच टू ओ का क्या मतलब हुआ। एरो देंगे यहाँ पर। टू एच टू का मतलब हो गया दो हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल, ओ टू का मतलब क्या हो गया, एक ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल क्या बनाता है, तो दो मॉलिक्यूल ऑफ एच टू ओ का फॉर्मेशन करता है। यहां पर इसका मतलब है कि यहां जो सामने लिखा हुआ है वह इसके मॉलिक्यूल को दिखा रहा है, और यहां भी सामने लिखा हुआ भी क्या दिखा रहा है, इसके मॉलिक्यूल को दिखा रहा है। जैसे मैं बता रहा हूं, अब बताइए आप, थ्री एच टू ओ तो एच टू ओ का कितना मॉलिक्यूल हो गया, तीन। फोर एच टू ओ तो एच टू ओ का कितना मॉलिक्यूल हो गया, फोर। फाइव एच टू तो हाइड्रोजन का कितना मॉलिक्यूल हो गया, पाँच। Six H two S O four तो H two S O four का कितना मॉलिक्यूल हो गया, छः। तो इस प्रकार से तीन चार पाँच छः ये जो लिखा हुआ है ये इसके मॉलिक्यूल को दिखा रहा है।
अब देखिए टू एच टू, तो यहाँ यह दो एच टू मॉलिक्यूल को दिखा रहा है और H2 में हाइड्रोजन का कितना एटम हो गया? दो। H2 का मतलब क्या हो गया कि हाइड्रोजन का एटम कितना हो गया? दो। O2 में ऑक्सीजन का एटम क्या हो गया? दो। तो आपको एटम और मॉलिक्यूल सबसे पहले यही सीखना है कि किस प्रकार से कैलकुलेट किया जाता है। तो थोड़ा मैं और प्रैक्टिस आपको करा दूं, यदि आपको यह आता है तो आगे आप वीडियो को बढ़ा सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग एटम्स और मॉलिक्यूल को गिनना सीखेंगे। तो मैं शुरू से आपको सिखाता हूँ, यदि आता है आप तो वीडियो को आप आगे की ओर बढ़ा दें। जैसे आपको लिखा हुआ है H2, इसका मतलब हो गया है एक मॉलिक्यूल ऑफ H2, और इस एक मॉलिक्यूल ऑफ H2 में हाइड्रोजन के कितने एटम है? दो। लेकिन यदि लिखा है 2H2 तो आपको लिखना है मॉलिक्यूल और लिखना है एटम। एटम तो देखिए कैसे लिखेंगे। तो मॉलिक्यूल क्या हो गया? टू, और एटम क्या हो गया? फोर। इस प्रकार से आपको लिखना है Cl2, तो Cl2 में मॉलिक्यूल कितना हो गया आपका? वन, और एटम कितना हो गया? टू। लेकिन यदि लिखा है फोर सी एल टू तो मॉलिक्यूल क्या हो गया? फोर, और एटम क्या हो गया? एट। इस प्रकार से आपको लिखा है एच टू ओ, तो मॉलिक्यूल कितना हो गया? वन, और एटम क्या हो गया? तो हाइड्रोजन का दो एटम और ऑक्सीजन का एक एटम, तीन एटम हो गया। यदि आपको लिखा हुआ है फोर एच टू ओ तो मॉलिक्यूल कितना हो गया? फोर, और एटम कितना हो गया? तो यहाँ पर टू और वन थ्री, और थ्री इंटू फोर क्या हो गया? ट्वेल्व एटम। इस प्रकार से आप एटम और मॉलिक्यूल को गिन सकते हैं। तो आप देख सकते हैं दो मॉलिक्यूल ऑफ H2 एक मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा तो दो मॉलिक्यूल ऑफ H2O का फॉर्मेशन होगा। तो यहाँ एक और बात सामने आती है कि तो यहाँ मास के तौर पे इसका कितना मास यूज होगा, इसका कितना मास यूज होगा और कितना मास बनेगा। तो आप देख सकते हैं इसका फोर यूनिट यूज होगा, इसका थर्टी टू यूनिट यूज होगा, क्योंकि सोलह गुना दो कितना हो गया? बत्तीस यू, और ये क्या हो गया? फोर you. तो आप देखेंगे कि टू एच टू ओ का फॉर्मेशन होगा और ये थर्टी सिक्स यू का फॉर्मेशन होगा। यहाँ पर आप ध्यान दें, हम लोग you use कर रहे हैं, ग्राम यूज नहीं कर रहे हैं। और जब हम लोग ग्राम यूज करना शुरू कर देंगे तो यह आ जाएगा मोल कॉन्सेप्ट। तो वह आगे बताया गया है, इस बुक में बड़ा क्लियर नहीं किया गया है, लेकिन मैं आपको अलग से वीडियो बताऊंगा जिसमें आपको मोल कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर यह बताया गया है कि चार यूनिट आपका लिया गया है H2, बत्तीस यूनिट लिया गया है O2, तो आप देखेंगे छत्तीस यूनिट क्या बन जाएगा आपका H2O बन जाएगा।
तो इसका मतलब एक मॉलिक्यूलर जो हम लोग इक्वेशन लिख रहे हैं, उस इक्वेशन से हम लोगों को उसके मॉलिक्यूल्स और एटम्स के बारे में पता चल रहा है कि कितने मॉलिक्यूल और कितने एटम उस रिएक्शन में भाग ले रहे हैं। और दूसरा हम लोगों को उसका वजन भी पता चल रहा है कि कितना वजन उसका यूज हो रहा है। We can infer from the above equation, ये जो एबव में इक्वेशन दिया गया उससे हम लोग क्या अनुमान लगा सकते हैं। The quantity of substance can be characterized by its mass और नंबर ऑफ मॉलिक्यूल। तो आप देख सकते हैं इस इक्वेशन के द्वारा नंबर ऑफ मॉलिक्यूल भी पता चल गया और मास भी पता चल गया, दोनों मैंने बताया। दो मॉलिक्यूल, एक मॉलिक्यूल, दो मॉलिक्यूल, चार यूनिट, बत्तीस यूनिट और छत्तीस यूनिट, तो इससे दोनों पता चल जाता है। नंबर ऑफ मॉलिक्यूल कितना यूज हुआ और कितना मास उस सब्सटेंस का यूज हुआ, ये दोनों चीज इस इक्वेशन से हमें पता चल जा रहे हैं। But a chemical reaction equation indicates directly the number of atoms और molecule taking part in the reaction. Therefore, it is more convenient to refer to a quantity of substances in terms of the number of its molecule or atoms rather than its masses. तो आप देख सकते हैं हम लोग यहाँ पर जो इक्वेशन बना रहे हैं वहाँ पर मॉलिक्यूल्स और एटम्स को ही दिखाते हैं, जबकि हम लोग यहाँ पर मास को रिप्रेजेंट नहीं करते हैं। So a new unit mole was introduced, one mole of any species atoms. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अब मोल कॉन्सेप्ट आया है, जिसको मैं अलग से आपको समझाऊँगा, तभी आपको अच्छा से समझ में आएगा। मॉलिक्यूल्स, आयन और particles is that quantity in number having mass equal to its atomics, atomic और मॉलिक्यूलर मास इन ग्राम्स। तो अब यह चीज आ गया मोल कॉन्सेप्ट, तो इसको हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ताकि आपको यह सब अच्छा से समझ में आए। उसको बहुत ही मेहनत से मुझे समझाना होगा और आपको भी समझना होगा। मोल कॉन्सेप्ट बहुत बच्चों का क्लियर नहीं होता है और इससे बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आप ज़रूर उस वीडियो को देखें तो आपका मोल कॉन्सेप्ट बहुत क्लियर हो जाएगा। बहुत ही आसान शब्दों में मैं उसे आपको पढ़ाऊंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद। यह video science class nine chapter three का पार्ट थर्टीन है और हम लोग मोल कॉन्सेप्ट को पढ़ रहे हैं, तो आप पार्ट ट्वेल्व जरूर देखें, तभी यह पार्ट आपको समझ में आएगा, नहीं तो यह आपको बिल्कुल भी नहीं समझ में आने वाला है। तो आप जरूर पार्ट ट्वेल्व को देखें, उसके बाद इस वीडियो को देखें, तो आपको तुरंत यह समझ में आने लगेगा। तो अभी तक हम लोगों ने पढ़ा मोल के द्वारा हम लोग नंबर को काउंट कर रहे थे। जैसे फिर से मैं बता दूं, यदि लिखा हुआ है one mole H two O, तो आप देखेंगे कि इस वन मोल एच टू ओ में कितने मॉलिक्यूल्स हैं, बताइए कितने मॉलिक्यूल्स हैं। तो six point zero two two into ten to the power twenty three molecule हैं।
of H two O, मतलब एच टू ओ को हम लोग गिन रहे थे, और जब एच टू ओ को हम लोग गिन रहे थे तो हम लोगों ने गिना इस प्रकार से कि यदि एक मोल आपको दिया गया है तो उसमें six point zero two two into ten to the power twenty three molecule होगा। तो मान लीजिए आपको दो मोल दिया गया है तो two into six point zero two two होगा। पूरा मैं नहीं बोल रहा, आप समझ जाइएगा। तीन मोल दिया गया है तो three into six point zero two two, चार मोल दिया गया है तो four into six point zero two two, H two आपके पास है। तो आप क्या कर रहे हैं, एच टू को गिन रहे हैं, गिन रहे हैं, वन टू थ्री फोर जैसे गिना जाता है वैसे आप इसको गिन रहे हैं। लेकिन मान लीजिए अब मैं इसको थोड़ा सा चेंज करता हूं इस प्रश्न को कि यदि आपको six point zero two two into ten to the power twenty three molecule किसी ने दिया है एच टू ओ का, तो बताइए आपके पास कितना मोल है? तो हाँ, वन मोल है। तो चलिए, यदि किसी ने आपको two into six point zero two two into ten to the power twenty three molecule of H two O दिया है तो बताइए आपके पास कितना मोल है? तो दो मोल है। तो किसी ने आपको फिफ्टीन इंटू यही चीज दिया है मॉलिक्यूल ऑफ एच टू ओ, तो आपके पास कितना मोल है? तो पंद्रह मोल है। बहुत आसान है। तो यदि किसी ने आपको three point zero one one into ten to the power twenty three H two O के मॉलिक्यूल को गिन के आपको दे दिया कि लो भाई आप, तो कितना मोल होगा बताइए? हाँ, आधा मोल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आधा मोल, हाफ मोल हो जाएगा। तो अब आप समझ रहे हैं कि ये मोल से हम लोग क्या कर रहे थे, गिनती कर रहे थे, गिन रहे थे। आगे भी आपको गिनना ही है कि कितना एटम्स होगा, कितना मॉलिक्यूल होगा, इसको हम लोग क्या करते हैं, गिनते हैं। लेकिन आ जाए वजन निकालना तो क्या करेंगे? जैसे कि आपको एक मोल एच टू ओ दिया गया है, एक मोल, तो बोले कि इसका वजन बताइए। तो वजन बताना भी बहुत ही आसान है। तो जैसे हम लोगों ने मॉलिक्यूलर मास निकाला था, जैसे मॉलिक्यूलर मास याद कर लीजिए, एच टू ओ का हम लोगों ने कैसे निकाला था, वन इंटू टू याद करके निकाला था, और प्लस ओ का सिक्सटीन होता है, याद किया था, तो सिक्सटीन इंटू वन सिर्फ एक है इसलिए, तो ये क्या गया अट्ठारह यूनिट हम लोग लिख रहे थे, you use कर रहे थे, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ एक है, वन ओनली वन, इसलिए हम लोग इसका अट्ठारह यूज you यहाँ पर लिख रहे थे। याद है आपको? एक और बता देता हूँ, सी ओ टू, तो आप देखेंगे कि बारह प्लस सोलह गुना दो, तो ये हो जाएगा फोर्टी फोर you. सिर्फ एक सी ओ टू आपको किसी ने दे दिया, वन, एक, एक, ओनली वन, तो कितना हो गया चौवालीस यू. और सिर्फ एक एच टू ओ दे दिया तो कितना हो गया अट्ठारह यू. लेकिन किसी ने यदि आपको एक मोल दे दिया, इतना सारा दे दिया, इतना सारा जिसको आप कभी गिन ही नहीं सकते हैं, यदि एक दिया था तब तो आप गिन सकते हैं, खुद से गिन सकते हैं।
लेकिन इतना सारा यदि किसी ने दे दिया, इतना सारा मतलब बताइए कितना मोल है ये, एक मोल दे दिया तो इसका वजन कितना होगा? तो इसका वजन में यू के जगह हम लोग सिर्फ ग्राम लिखना शुरू कर देंगे। तो जैसे 18 यू आया तो इसको लिखेंगे 18 ग्राम, बस इतना सा अंतर है कि यहां पर हम लोग किस चीज का यूज करना शुरू कर देते हैं, ग्राम। मतलब यदि कोई एक मोल सब्सटेंस आपको मिला है तो इसका वजन जो निकलेगा वह यू में नहीं निकलेगा, बल्कि किस में निकलेगा, ग्राम में। तो अब हमारा यही कॉन्सेप्ट क्लियर है, अब इसी को हम लोग को याद करके चलना है। चलिए हम लोग अब देखते हैं कि कैसे कैसे करना है। तो यदि आपको एक मोल एच टू ओ दिया गया तो कितना वजन हो गया, 18 ग्राम। तो यदि दो मोल एच टू ओ दिया गया तो कितना ग्राम हो गया, 36 ग्राम, 18 गुना दो। तो यदि तीन मोल दिया गया तो कितना हो गया, 18 गुना तीन। यदि पांच मोल दिया गया तो कितना वजन हो गया, 18 गुना पांच, 90 ग्राम। उल्टा भी कर सकते हैं, यदि किसी ने आपको 18 ग्राम एच टू ओ ला के दे दिया कि लो भाई 18 ग्राम एच टू ओ लो, तो बताइए कितना मोल आपके पास है, तो एक मोल है। तो कोई एक व्यक्ति था जिसने आपको एच टू ओ दिया और उसने 90 ग्राम, 90 ग्राम आप समझ सकते हैं, इसको आसानी से हम लोग तौल सकते हैं, तो 90 ग्राम पानी ला के आपको दे दिया और पूछा कि भाई बताओ जरा कि इसमें कितना मोल है, तो आप बोल देंगे कि कितना मोल है, 5 मोल, क्योंकि एक मोल में 18 ग्राम तो 5 मोल में कितना हो गया, 90 ग्राम। बहुत आसान है। चलिए और प्रैक्टिस करते हैं। तो यदि आपको 9 ग्राम दिया गया है, मैं यहां लिख देता हूं एच टू ओ, तो अब देखते हैं यदि आपको 18 ग्राम दिया है तो बताइए कितना मोल हो गया, 1 मोल। तो बताइए 36 ग्राम मिला तो कितना हो गया, 2 मोल। तो यदि 9 ग्राम मिला तो कितना मोल हो गया, हाफ मोल। तो यही है मोल कॉन्सेप्ट, बस इतना ही है। यदि आप इसे समझ गए तो सब प्रश्न आप उत्तर कर सकते हैं, लेकिन इसको आपको समझना पड़ेगा, जिसे मैं और, और आपको समझाने वाला हूं। तो पहला तो आपने सीख लिया, यह सीख लिया कि किस प्रकार से मोल से ग्राम में बदलेंगे, वजन में बदलेंगे, और इधर ग्राम से मोल में बदलेंगे। इसका फॉर्मूला मैंने नहीं बताया, लेकिन आप वर्बली तो इसको कर सकते हैं। फिर से देखते हैं, यदि 6 मोल है तो कितना वजन हो गया, तो सिक्स इंटू एटीन ग्राम हो गया। 10 मोल है तो कितना हो गया, 180 ग्राम। 180 ग्राम पानी आप देख सकते हैं, जैसे कि 1000 ग्राम मैं आपको दे सकता हूं पानी, 2000 ग्राम दे सकता हूं, उसमें मोल निकालिए, ऐसा भी प्रश्न आ सकता है। तो सबसे पहला आता है आपका प्रश्न यही जो मैं बताने वाला हूं, नंबर ऑफ मोल कैलकुलेट करिए, find out number of moles. हम लोग NCERT ही पढ़ रहे हैं, तो पहला क्या गया, number of mole को आपको निकालना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर calculate the number of moles लिखा गया है और आपको मोल को कैलकुलेट करना है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका यहाँ पर फॉर्मूला भी दिया गया है, द नंबर ऑफ मोल्स, इसी फॉर्मूला से हम लोग को इसको बनाना है, the number of moles given mass बटा मोलर मास, तो आपका मोल्स निकल जाएगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं कैसे मोल्स को निकालना है। तो आप देख सकते हैं जैसे मैंने यहाँ प्रश्न लिख दिया है, calculate the number of moles in 90 gram of water, 36 gram of water, 18 gram of water. तो अब मैं तो, तो आप इसको आसानी से बना सकते हैं। तो जैसे आप देख सकते हैं हम लोगों ने यहाँ पर बनाया भी है। तो मैं आपसे पूछता हूं और आप जरा बताएं। चलिए, आपको 18 ग्राम वाटर दिया गया है तो कितना मोल हो गया? एक मोल। 36 ग्राम में 2 मोल, 90 ग्राम में 5 मोल। अब तो आप बता सकते हैं एक मोल में 18 ग्राम, 2 मोल में 36 ग्राम, 3 मोल में 18 इंटू थ्री, फोर मोल में 18 इंटू फोर, फाइव मोल में 18 इंटू फाइव। और 18 हम लोगों ने कैसे कैलकुलेट किया यह भी मैंने बता दिया है आपको। तो अब इसको हम लोग फॉर्मूला से भी बना सकते हैं। तो फॉर्मूला क्या है? Number of moles. Number of mole क्या हो गया? गिवन मास बटा मोलर मास। तो मोलर मास आपको कैलकुलेट कर लेना है। जैसे एच टू ओ का हम लोगों ने क्या किया, ये one into two plus sixteen क्या हो गया? 18 ग्राम। तो मोलर मास आपको कैलकुलेट करके नीचे लिख देना है 18 ग्राम। और गिवन मास यही है, इसी को आपको ऊपर लिखना है। ऊपर लिख देंगे 90 ग्राम, तो क्या हो गया? 5। दूसरा 5 मोल, ये आंसर हो गया। दूसरा प्रश्न क्या है? 36 ग्राम, तो लिख देंगे 36 ग्राम और नीचे क्या लिख देंगे? 18 ग्राम, तो हो जाएगा आपका 2 मोल्स आंसर। तीसरा 18 ग्राम एच टू ओ है, तो ऊपर ऊपर क्या लिख देंगे? 18 ग्राम गिवन है और नीचे 18 ग्राम आपका क्या हो गया? मोलर मास है, तो ये हो गया आपका बताइए 1 मोल। तो इस प्रकार से नंबर ऑफ मोल्स आप कैलकुलेट कर सकते हैं। लेकिन यहां पर आपका आ गया एक 44 ग्राम सी ओ टू। तो सी ओ टू का जब मोलर मास निकालेंगे तो आएगा आपका 12 प्लस 16 गुना 2, और ये आ जाएगा। और ऊपर कितना दिया गया है? 44 ग्राम दिया भी गया है, तो 44 ग्राम और नीचे क्या हो गया? 44 ग्राम, तो यानी कि कितना हो गया? 1 मोल। तो अब आप समझ गए होंगे कि किस प्रकार से जो वजन दिया गया है उससे हम लोग मोल निकाल सकते हैं और मोल दिया गया है तो उससे वजन निकाल सकते हैं। थोड़ा और प्रैक्टिस मैं कराता हूं आपको। अब हम लोग सी ओ टू को लेके प्रैक्टिस करते हैं। तो 1 मोल CO2 carbon dioxide में बताइए इसका कितना ग्राम होगा? तो बहुत आसान है, 12 प्लस 16 गुना दो, तो ये हो गया 44 ग्राम। इसका मतलब क्या हो गया कि यदि वन मोल CO2 आपको मिलेगा तो कितना ग्राम हो गया? 44 ग्राम। तो यदि आपको मैंने दो मोल दे दिया तो कितना हो गया? 44 फोर इंटू टू। यदि मैंने आपको तीन मोल CO2 दिया तो कितना वजन हो गया? 44 ग्राम इंटू थ्री। यदि मैंने आपको 20 मोल दिया तो 44 फोर इंटू बीस, इस प्रकार से। अच्छा, अब मैं आपको देता हूं आधा मोल, तो आधा मोल में क्या हो गया? तो 44 ग्राम गुना आधा, हाफ कर सकते हैं, तो क्या हो गया? 22 ग्राम। चलिए इसको उल्टा करके भी प्रश्न करते हैं हम लोग। मैं चाह रहा हूं कि आप मोल कॉन्सेप्ट पूरा सीख जाएं, इसीलिए मैं इतना आपको प्रैक्टिस करा रहा हूं। तो वन मोल CO2 का वजन बताइए, 44 ग्राम हो गया। तो अब हम लोग उल्टा करते हैं, तो बताइए 44 ग्राम में कितना मोल? एक मोल। तो 88 ग्राम में कितना हो गया? दो मोल। तो यदि मैं बोलूं 22 ग्राम में कितना हो गया, तो आधा मोल हो गया। इस प्रकार से अब आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इसके पहले मैंने आपको बताया था मोल में पार्टिकल को या फिर बोले एटम्स और मॉलिक्यूल्स को गिनना। तो चलिए अब हम उसको करते हैं फिर, और दोनों को मिला के अब हम लोग प्रश्न करेंगे। तो अब देख सकते हैं आप, H2O का ही उदाहरण ले लेता हूं क्योंकि मैंने उसी से आपको समझाया है। देखिए, वन मोल मैंने आपको H2O दिया और बोला कि भाई आप क्या करो, इसको गिन के बताओ कितना H2O आपको मैंने दिया, गिनिए, वजन नहीं निकालने को बोला है, बोला है गिनिए। बताइए कितना गिनेंगे आप? तो आप गिनेंगे six point zero two two into ten to the power twenty three molecule लिखना हुआ ऑफ H2O। मैंने ये पढ़ाया है आपको, दो वीडियोस मैं बनाया हूं, दोनों वीडियो आप देखें तभी आप पूरा कंप्लीट ये सीख पाएंगे। वन मोल H2O मैंने दिया और आपको बोला कि आप गिनिए, तो आप गिनेंगे तो क्या आ जाएगा? Six point zero two two into ten to the power twenty three molecule of H two O. तो अब मैं आपको बोलता हूं कि इसका वजन करिए, तो बताइए कितना वजन आएगा। तो आप झट से लिख सकते हैं 18 ग्राम, क्योंकि मैंने आपको पढ़ा दिया है। तो कुल मिला के बस यही, इसी, इन्हीं तीनों में आपको घूमना है और इसी से प्रश्न आपको आएगा, इधर से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, बस यही। और वही मैं अभी आपको कराने वाला हूँ। यदि आप इसको कर लेंगे तो आप जरूर मोल कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन बना पाएंगे। वीडियो कुछ लंबा हो रहा है लेकिन मैं फिर भी आपको सिखा रहा हूँ।
तो आप देख सकते हैं एक मोल H2O में वजन कितना हो गया, 18 ग्राम, यानी कि 18 ग्राम पानी आपको मिल गया। तो उसमें आप H2O गिनने बैठेंगे, एक H2O, दो H2O, तीन H2O, तो बताइए कितना H2O आपको मिलेगा, six point zero two two into ten to the power twenty three H two O आपको मिलेगा। तो अब इसका मतलब हो गया कि six point zero two two into ten to the power twenty three molecule आपको H2O दिया गया, तो उसका मोल कितना हो गया, 1 मोल, और वजन कितना हो गया, 18 ग्राम। या फिर उल्टा बोले तो 18 ग्राम में 1 मोल और 1 मोल में कितना H two O, six point zero two two. तो डायरेक्ट पूछा गया कि यदि six point zero two two H two O आपको दिया गया है बताइए तो उसका कितना वजन, तो आपको बताना होगा 18 ग्राम। इसका उल्टा 18 ग्राम में कितना मॉलिक्यूल, तो 6.022। मैंने बताया, शॉर्ट बता रहा हूं आपको, पूरा मैं नहीं बोल रहा हूं। तो 18 ग्राम में 6.022 मॉलिक्यूल और 6.022 मॉलिक्यूल में कितना वजन, 18 ग्राम। तो अब इसी को लेके हम लोग आगे के वीडियो में बहुत सारे प्रश्न को करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बने रहिए, धन्यवाद। ये video science class 9 chapter 3 का पार्ट 12 है। अब और अब हम इस चैप्टर के सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक पर आ गए हैं, जिसे हम लोग कहते हैं मोल कॉन्सेप्ट। तो आप इस वीडियो को बड़ा ध्यान से देखें ताकि आपको मोल कॉन्सेप्ट समझ में आ सके। तो मैं थोड़ा पहले पढ़, पढ़ देता हूं, उसके बाद फिर मैं आपको मोल कॉन्सेप्ट समझाना शुरू करता हूं। The number of particles, atom, molecule और ions present in 1 mole of any substance is fixed with a value of 6.022 into ten to the power 23. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर 1 मोल दिखाया गया है कि 1 मोल कोई भी पदार्थ है, जैसे कि एटम हो गया, मॉलिक्यूल हो गया या फिर आयन हो गया, तो वह कितने के बराबर होगा, 6.022 into ten to the power 23. इसे मैं और विस्तार करने वाला हूं अभी तुरंत। This is experimentally obtained value. This is an experimentally obtained value. तो यह एक एक्सपेरिमेंटली ऑब्टेन्ड वैल्यू है, इसका मतलब इस वैल्यू को एक्सपेरिमेंट के द्वारा निकाला गया है। This number is called the Avogadro constant और एवोगाद्रो नंबर, और इसको हम लोग एवोगाद्रो कांस्टेंट और एवोगाद्रो नंबर भी कहते हैं और इस प्रकार से इसको रिप्रेजेंट करते हैं। Named in honour of the Italian scientist Amedeo Avogadro. तो एमेडो एवोगाद्रो के ही ऑनर में इसका नाम क्या लिखा गया है, एवोगाद्रो नंबर। तो यहाँ से भी आपका प्रश्न आता है एवोगाद्रो नंबर क्या है, एवोगाद्रो नंबर का वैल्यू क्या है। तो आप देख सकते हैं एवोगाद्रो नंबर या फिर 1 मोल कोई भी चीज कितना है, 6.022 into ten to the power twenty three in number. तो यहीं से अब हम लोग अपना चैप्टर शुरू करते हैं। चलिए, तो सबसे पहला प्रश्न जो मैं आपको पूछने वाला हूं, बताइए, एक दर्जन, एक दर्जन कोई चीज यदि आप लेंगे तो कितना होगा? बारह। इसका मतलब क्या हो गया कि इस दर्जन के द्वारा हम लोग गिनती कर रहे हैं। पहले याद रखिए हम लोग को क्या करना है, गिनना है, गिनती करना है। एक दर्जन बराबर कितना हो गया? बारह। तो दो दर्जन कितना हो गया? चौबीस आइटम। कोई भी चीज ले लीजिए, चलिए एक, एक दर्जन पेन तो कितना हो गया? बारह पेन। दो दर्जन पेन कितना हो गया? चौबीस पेन। तो बताइए तीन दर्जन पेन कितना हो गया? तो ट्वेल्व इंटू थ्री। अब चलिए लिखते हैं ग्रॉस। तो एक ग्रॉस कितना हो गया? वन फोर्टी फोर आइटम। तो टू ग्रॉस कितना हो गया? Two into one forty four item. तो इसका मतलब वन डजन जो हम लोगों ने यूज किया, यह क्या हो गया? गिनने की इकाई हो गया। गिनते हैं इसके द्वारा। क्यों गिनते हैं? क्योंकि आसान पड़ता है। एक दर्जन जब हम लोग बोलेंगे तो आपको बारह आइटम मिल जाएगा। जैसे कि मार्केट में आप गए और आप बोलेंगे एक दर्जन कॉपी दीजिए, तो वह चुपचाप बारह कॉपी निकाल के देगा। तो यहां पर क्या हुआ, यह एक आसान तरीका हुआ बोलने का। बारह आइटम को दिखाने के लिए एक दर्जन का उपयोग कर रहे हैं। तो ठीक इसी प्रकार से यदि आप बोलेंगे वन मोल, तो इसमें कोई आइटम कितना आ जाएगा? तो six point zero two two into ten to the power twenty three items, कुछ भी। तो यह भी गिनने का इकाई हो गया। इसका मतलब यदि वन मोल कहा गया कोई भी चीज का तो six point zero two two into ten to the power twenty three items आ गए। चलिए अभी हम लोग जो यूज करते हैं इसका, तो इसको एटम गिनते हैं, मॉलिक्यूल गिनते हैं या फिर आयंस को गिनते हैं। तो ये तो एक्चुअली ऐसे ही गिनना है आपको। अब इसे फैन, कुर्सी, टेबल आपको नहीं गिनना है, लेकिन मैं वही करवाने वाला हूं, वैसा करना नहीं है आपको। आप देख सकते हैं कितना बड़ा नंबर है, इतना बड़ा नंबर है जिसे गिनना असंभव है। इतना बड़ा नंबर को नहीं गिना जा सकता है। इसी कारण से मैं बोल रहा हूं कि इससे टेबल कुर्सी आपको नहीं गिनना है, लेकिन मैं आपको गिनवा रहा हूं तो आप गिने थोड़ा, तो आपको प्रैक्टिस हो जाएगा और मोल आपके दिमाग में बैठ जाएगा। चलिए अब हम लोग गिनते हैं। एक मोल यदि आपको पेन दिया गया तो बताइए कितना पेन हो गया? Six point zero two two into ten to the power twenty three pen. Pen लिखना यहां जरूरी है, क्यों वो मैं आपको बताऊंगा। चलिए यदि आपको दो मोल पेन दिया गया है तो कितना हो गया? Six point zero two two into ten to the power twenty three into two pen.
चलिए अब आपको मैं 5 मोल पेंसिल देता हूं, तो कितना पेंसिल आपके पास है? तो 5 मोल पेंसिल मैंने दिया, तो बताइए कितना पेंसिल है? तो 6.022 into ten to the power twenty three into five pencil. तो आप देखेंगे कि मोल के द्वारा आप गिन रहे हैं, गिनती कर रहे हैं। अब एक और मैं देता हूं 1 डजन पेंसिल, तो कितना हो जाएगा? 12 पेंसिल। 2 डजन कितना हो गया? 12 इंटू टू हो गया। 1 ग्रॉस तो 144, 2 ग्रॉस तो 2 इंटू वन फोर्टी फोर। तो 1 मोल, 1 मोल ग्लास दिया तो कितना दिया? 6.022 into ten to power twenty three. चलिए हाफ मोल आपको ग्लास दिया, ग्लास समझ रहे हैं आप, तो 6.022 into ten to power twenty three बटा टू। तो अब आप अच्छा प्रकार से समझ गए होंगे, अच्छे से समझ गए होंगे कि मोल क्या है। एक नंबर को गिनना है, मतलब कि किसी को गिनना है, किसी चीज को गिनना है तो उसके लिए हम लोग मोल का यूज करते हैं। तो किसी चीज में आपको पेन पेंसिल नहीं गिनना है, क्या गिनना है? एटम्स को गिनना है, मॉलिक्यूल्स को गिनना है, या फिर किसको गिनना है आपको? आयंस को गिनना है। तो वहां पर क्या चीज का यूज होगा? मोल का यूज होगा। चलिए अभी पहले गिनने वाला काम करते हैं, उसके बाद आगे हम लोग काम करेंगे। तो चलिए हम लोग देखते हैं एकदम शुरुआत से। तो आप पहले बताइए एटम है कि मॉलिक्यूल है? हाँ, ये एटम है। तो यदि मैं आगे लिख दूं 1 मोल, क्या लिख दूं? 1 मोल एच में कितना एटम होगा? तो बताइए कितना होगा? तो 6.02 into ten to the power twenty three atom of H. मैंने तो बोला आपको कि 1 मोल है तो 6.022 ऐसे गिनना है। तो चलिए मैं आपने आपको 2 मोल दिया एच का, तो कितना हो गया? एच का संख्या बताइए, संख्या गिनती बताइए। 6.022 into ten to power twenty three into two atom of H, इस प्रकार से गिनना है आपको। चलिए मैं आपको 50 मोल एच दिया, मोल ऐसे भी, इसको ऐसे ही लिखते हैं बेसिकली। तो हम लोग क्या बोलेंगे? 6.022 into ten to power twenty three into 50 atom of H, इस प्रकार से हम लोग गिन सकते हैं। तो अब एक और देते हैं 0.5 मोल ऑफ एच, तो आप इसको कैसे गिनेंगे? तो 6.022 into ten to the power twenty three into 0.5 atom of H. Atom of H लिखना यहां जरूरी है। तो देखा आपने, एक मोल में कितना एच का एटम होगा? तो इतना होगा। 2 मोल में इतना, 3 मोल में इतना, 50 मोल में इतना, 0.5 मोल में इतना। तो मैंने तो सिखाया आपको गिनती करना। अब और कुछ गिनते हैं, चलिए।
तो अब हम लोग गिनते हैं H2। H2 देख रहे हैं आप, तो यहाँ पर दो चीज गिना जा सकता है, ध्यान दीजिए। H2 बोलेंगे तो ये हो गया मॉलिक्यूल और H बोलेंगे तो हो गया ये एटम। अभी जब सिर्फ यही लिखा हुआ है तो आप बताइए कि कितना मॉलिक्यूल है, तो वन मॉलिक्यूल है, वन ओनली, एक, 6.022 नहीं है, सिर्फ एक है। और एटम कितना है, मॉलिक्यूल कितना हो गया वन, और एटम कितना हो गया ये टू एटम हो गया। ठीक है, H2 में कितना मॉलिक्यूल हो गया, एक मॉलिक्यूल, और H2 में एटम कितना हो गया, दो एटम ऑफ हाइड्रोजन और वन मॉलिक्यूल ऑफ H2। और बताइए थोड़ा O2 में वन मॉलिक्यूल ऑफ O2 और ऑक्सीजन का कितना एटम हो गया, दो। N2 में नाइट्रोजन का एक मॉलिक्यूल और एटम कितना हो गया, दो। S8 में बताइए सल्फर का मॉलिक्यूल कितना है, एक मॉलिक्यूल है और उसमें एटम कितना है, आठ। इस प्रकार से आप गिन पा रहे हैं। तो चलिए अब हम लोग मोल में इसको गिन के देखते हैं। अभी एक एक मैंने दिया था, सिर्फ एक दिया था, वन दिया था, तो आपने गिन लिया। अब एक मोल देते हैं तो क्या आप गिनते हैं या नहीं, वही हम लोग देखते हैं। चलिए शुरू करते हैं। अब हम लोग देखेंगे वन मोल को आप गिन पा रहे हैं या नहीं। अब मैं लिखता हूं वन मोल H2। तो आप देख सकते हैं यहां मॉलिक्यूल को भी गिनना है और एटम को भी गिनना है। तो मॉलिक्यूल यदि गिनेंगे तो कितना होगा, 6.022 into ten to the power twenty three molecule of H2। एकदम क्लियर है कि H2 का कितना मॉलिक्यूल हो गया, तो एक मोल है तो 6.022 ten to the power twenty three. लेकिन यदि एटम गिनना हो तो एक में कित-, एक मॉलिक्यूल में कितना एटम है, दो, तो इतना मॉलिक्यूल में कितना एटम हो जाएगा, तो 6.022 into ten to the power twenty three into two atom of H, यहाँ एच लिखेंगे। एस एट, एस एट का मैंने आपको एक मोल दिया, कितना मोल दिया तो बताइए, एक मोल में कितना एस एट है, गिनिए, एक मोल में कितना एस एट है बताइए, तो 6.022 into ten to the power twenty three मॉलिक्यूल ऑफ एस एट, तो यदि मैं एटम बोलूं तो क्या करेंगे, तो six point zero two two into ten to the power twenty three into eight atom of sulphur बोल सकते हैं। एक और मैं बता रहा हूं, वन मोल, मान लीजिए मैंने ओ टू आपको दिया और मैंने पूछा इसका मॉलिक्यूल बताइए, तो कितना मॉलिक्यूल हो गया, six point zero two two into ten to the power twenty three. यहाँ पर आप मैंने टू टू का यूज़ किया है तो यहाँ टू टू यूज़ किया जाता है, टू थ्री यूज़ किया जाता है, तो अलग-अलग बुक्स में आपको अलग-अलग मिलेगा। क्या लिखे बताइए, मॉलिक्यूल्स ऑफ क्या लिख दें, ओ टू। तो बताइए ओ का कितना एटम हो गया, six point zero two two into ten to the power twenty three into what, two atom of O. इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि आपने मॉलिक्यूल को गिनना सीख लिया और एटम को भी गिनना सीख लिया। इससे आपका एग्जाम में प्रश्न आएगा कि मोल में यदि हम लोग मोल का यहाँ यूज कर रहे हैं तो उसमें एटम्स गिनना है और मॉलिक्यूल गिनना है। तो ये तो बात हुआ, यदि यहाँ सामने क्या लिखा हुआ है, वन मोल लिखा हुआ है, वन मोल लिखा हुआ है, मोल लिखा हुआ है, लेकिन सामने कुछ ना लिखा रहे, सिर्फ लिखा रहे ओ टू, तो इसका क्या मतलब हो सकता है? इसका मतलब हो सकता है कि ओ में सिर्फ दो एटम हो, दो एटम जिसको आप गिन सकते हैं वन टू, या फिर इसका मतलब हो सकता है एक मोल भी मतलब हो सकता है, मतलब आगे यहां पर कुछ भी नहीं लिखा हुआ है तो दोनों मीनिंग हो सकता है। अब किस रूप में आपको वहां प्रश्न दिया गया है वैसा यहां पर उसको आपको समझना पड़ेगा। तो मैं ज़्यादा कंफ्यूज आपको नहीं करना चाहता, मैं बहुत सिंपल वे में आपको बताना चाहता हूं जिससे कम से कम आपको यह समझ में आए। तो अब आप कुछ और कर लीजिए, एक दो मैं और बता देता हूं। चलिए जैसे कि एक दो और देखते हैं, अब थोड़ा बड़ा देखते हैं, एच टू ओ देखते हैं, ठीक है। H two O one mole मैं लिख देता हूं, तो वन मोल एच टू ओ में एच टू ओ का कितना मॉलिक्यूल होगा, तो six point zero two two into ten to the power twenty three molecule of H two O होगा। एकदम क्लियर है ना? मैंने तो गिनना सिखाया, एक मोल में six point zero two two, दो मोल में टू इंटू, तीन मोल में थ्री इंटू, फोर मोल में फोर इंटू। तो ये तो मैंने बताया आपको शुरू में, गिनना है सिर्फ, ये एक नंबर है जिससे हमको क्या कर देना है, गिन देना है।
लेकिन एटम अब निकालेंगे तो देखेंगे हाइड्रोजन का एटम कितना है, तो number of hydrogen atom H atom कितना हो गया, तो ये हो गया six point zero two two into ten to the power twenty three into क्या हो जाएगा बताइए जल्दी से, टू एटम ऑफ हाइड्रोजन। जबकि ऑक्सीजन का एटम कितना हो गया, नंबर ऑफ ऑक्सीजन एटम बराबर क्या हो गया, six point zero two two into ten to the power twenty three into two लिख दूं क्या, नहीं, वन एटम ऑफ ऑक्सीजन। समझ में आ रहा है क्या? तो इस प्रकार से आप मोल का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो मैं आपको बता रहा हूं। तो अभी ये पूरा कंप्लीट नहीं हुआ, अभी भी बहुत आगे तक जाएगा। तो लगातार आप वीडियो को देखिए, इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो है जस्ट उसको तुरंत देखिए तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।